दोस्तों नमस्कार। जीत हो तो ऐसी हो, सामने वाला जिस सियासी जमीन पर खड़ा हो उसी सियासी जमीन को खींचकर राजनीतिक जीत का ठप्पा कुछ इस तरीके से लगाया जाए, वो तमाम मुद्दे, वो तमाम ऐलान उसी हवा में गुम हो जाएं जिस हवा में जीत का परचम लहराने लगे। यह जीत गजब की जीत है। इस जीत का मतलब यह नहीं कि congress के तीनों इक्के धराशायी हो गए, और वह इक्के जो आज से नहीं बरसों बरस से congress के साथ जुड़े थे। madhyapradesh के भीतर कमलनाथ, राजस्थान के भीतर ashokgehlot, chhattisgarh में bhupeshbaghel और इन कतार के भीतर में Rahul Gandhi की भारत जोड़ो यात्रा की थिरकन। इन तमाम परिस्थितियों को जोड़िएगा तो हो सकता है आपके जहन में मौजूदा वक्त के बहुत सारे सवाल लगातार गूंज रहे हों, लेकिन जरा कल्पना कीजिए भारत की राजनीति में कौन ऐसा प्रधानमंत्री हुआ जो चुनाव प्रचार के वक्त ही ऐलान राज्य दर राज्य करता चला जाए कि जीतेंगे तो हम ही जीतेंगे, गारंटी है तो हमारी ही गारंटी है। तो क्या भारत की राजनीति के राजनीतिक जीत के लिए फिलहाल इस देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी एक ध्रुव तारा हैं? यह सवाल आज बहुत जरूरी है और इस सवाल के साए तले भारत की राजनीति में करवट लेती हुई परिस्थितियों को परखने और समझने की भी जरूरत है। हालांकि तेलंगाना में जीत congress को मिली है, congress के 10% वोट बढ़े हैं, लेकिन उतने या उससे कुछ ज्यादा वोट bjp के भी बढ़े हैं। छत्रप की हार हुई है और इस देश के भीतर में 2011 के बाद कभी congress की सरकार रिपीट हो नहीं पाई, यानी दोबारा जीत नहीं पाई। लेकिन 2014 के बाद इस देश में bjp की सरकारें बार-बार क्यों जीती और हर दौर में bjp की जीत के साथ उस राज्य की गवर्नेंस का सवाल या राज्य के मुख्यमंत्री का सवाल जरूर जोड़ा गया, लेकिन इस बार तो कोई नहीं है। एक ही चेहरा है, एक ही नाम है, एक ही चुनाव चिन्ह है और एक ही ऐलान है, गारंटी का ऐलान। लेकिन सवाल इतना छोटा नहीं है। ना शेड्यूल कास्ट की राजनीति मायने रखेगी, ना आदिवासियों को लेकर कोई ऐलान मायने रखेगा। शहर दर शहर और इस देश के राज्य दर राज्य में ओबीसी का ऐलान करते चले जाइए, लेकिन वह भी मायने नहीं रखेगा। सवर्णों के भीतर भी कुछ आवाज उठेगी, लेकिन वह आवाज भी कोई मायने नहीं रखेगी। इस देश के भीतर उठते हुए सवाल भी चुनावी जीत हार के आसरे अगर लोकतंत्र को तय करने लगे तो फिर मान लीजिए यह गजब की जीत है। और इस गजब की जीत के आकलन तले खुद प्रधानमंत्री अगर राज्य दर राज्य घूमकर यह कह रहे थे कि मोदी की गारंटी है, तो एक क्षण के लिए जरा सोचिए पार्लियामेंट के भीतर जब समूचा विपक्ष एक था, नारे लग रहे थे अडानी को लेकर और अडानी और मोदी को लेकर, तब भी वो शख्स अगर अडिग ये कहकर रहता है कि देख लो कितनों पर भारी हूं मैं, इस अंदाज को पहले आप देखिए, तब समझाएंगे भारत की राजनीति में क्या परिवर्तन आ चुका है, क्या परिवर्तन आने वाला है और आज की जीत क्या मायने रखती है। लेकिन इस आवाज को पहले सुनिए।
देश देख रहा है, देश देख रहा है, एक अकेला कितनों को भारी पड़ रहा है, एक अकेला कितनों को भारी पड़ रहा है। अरे नारे बोलने के लिए भी, नारे बोलने के लिए भी उनको बदल करना पड़ता है। जो भी ये बोलता है घंटे भर से आवाज की जवाब देना। आदरणीय सभापति जी, एक कन्विक्शन के कारण चला हूं, देश के लिए जीता हूं, देश के लिए कुछ करने के लिए निकला हुआ हूं। और इसलिए ये राजनीतिक खेल खेलने वाले लोग, उनके अंदर वो हौसला नहीं है, वो ढूंढ रहे हैं, बचने का रास्ता खोज रहे हैं।
एक अकेला कितनों पर भारी, और इस कितनों की कतार में अगर एक-एक नेताओं के चेहरों को खड़ा करते चले जाइए, एक-एक मुद्दों को खड़ा करते चले जाइए, इस देश के भीतर में आइडिया ऑफ इंडिया हो या लोकतंत्र का सवाल हो, अगर उन कतारों को भी खड़े करते चले जाइए और फिर मान लीजिए चुनावी जीत सब कुछ है, तो एक अकेला कितनों पर भारी नहीं, दरअसल एक अकेला सब कुछ फतह करके अपने अनुकूल परिस्थितियों को बनाने की दिशा में खास तौर से 2024 को लेकर किस रूप में बढ़ चला है, यह शायद सबसे बड़ा संदेश है। याद कीजिए हिमाचल प्रदेश की जीत हो, उससे पहले बंगाल में ममता की जीत हो, हिमाचल में congress की जीत, कर्नाटक में congress की जीत, लेकिन तब सवाल सिर्फ राज्य का था। लेकिन इन पांच राज्यों के चुनाव के भीतर की खुशबू 2024 की दिशा में जा रही थी और हर किसी को इस बात का एहसास था इन चुनाव के परिणाम 2024 में कैसा फैसला हो सकता है, किस रूप में bjp और congress या कहें भारत और इंडिया किस रूप में टकराने वाला है, इस पर सियासी तिकड़में आने वाले वक्त में खूब चलेगी। लेकिन किसे पता था इस देश के भीतर में जो भी आकलन किए गए वो सारे आकलन छत्तीसगढ़ को लेकर गलत हो गए।
जो आकलन बटे हुए थे मध्य प्रदेश को लेकर, वह भी बेमानी साबित हो गए और राजस्थान को लेकर जो कयास लगाए जा रहे थे वह भी धूमिल पड़ गए। हालांकि तेलंगाना का सवाल कहीं ना कहीं किसी को टीस भर रहा होगा, खास तौर से छत्रपों की एक कतार को। और छत्रपों की कतार congress के अधीन आकर 2024 के मैदान में जाना नहीं चाहती थी, इसीलिए समाजवादी पार्टी हो, आम आदमी पार्टी हो, एनसीपी हो या फिर नेशनल कॉन्फ्रेंस कश्मीर की हो, या फिर सीपीआई और सीपीएम ही क्यों ना हो, एक लंबी कतार है। इस दौर को जरा समझने की कोशिश अगर इंडिया की दृष्टि से समझिएगा तो निशाने पर कोई दूसरा नहीं, congress है। और जिस जीत का हम जिक्र कर रहे हैं उस जीत के दायरे में कौन सा मुद्दा किस रूप में मायने रखता है, आज इस पर ना तर्क किया जा सकता है, ना उन मुद्दों के आसरे राजनीतिक जमीन को टटोला जा सकता है, क्योंकि छत्तीसगढ़ के भीतर bjp को 46% वोट मिलते हैं, मध्य प्रदेश के भीतर लगभग 48 और 49% के लगभग वोट मिलते हैं, तेलंगाना के भीतर डबल वोट होते हैं पिछली बार विधानसभा की तुलना में, और वह 14% वोट तक जाते हैं। राजस्थान में ये 41-42% वोट मिलते हैं। अगर सिर्फ हिंदी पट्टी को आप देखना शुरू कीजिए और एक क्षण के लिए भारत के नक्शे को देखिए, इस नक्शे को देखते वक्त आप समझ जाएंगे कि congress का उदय जिस हिंदी पट्टी और खास तौर से जो मध्य भारत का हिस्सा है वहां से वो गायब है। ना सिर्फ congress बल्कि समूचा इंडिया गायब है। और दूसरी तरफ दक्षिण भारत हो या पूर्व का हिस्सा हो, उस दिशा में चलते चले जाइएगा तो वहां आपको मौजूदगी नजर आ सकती है विपक्ष की जो bjp के विरोध में खड़ा है। लेकिन इस नक्शे को देखते वक्त एक चीज और जहन में रखिए, इस नक्शे के आसरे ही 2024 के मैदान में कूदना है। और यह नक्शा कौन सी कहानी कहता है, एक क्षण के लिए इस नक्शे को भी समझ लीजिए। जी, इस नक्शे का सच यह है कि इस देश के भीतर तकरीबन 25 करोड़ लाभार्थी जो केंद्र की योजनाओं से जुड़े हुए हैं, उसका लगभग 60% हिस्सा जो है इस मध्य भारत के हिस्से में आता है और यहीं पर bjp को जीत मिली है।
पहली आवाज, क्या इस दौर में जब प्रधानमंत्री मोदी चुनाव प्रचार के वक्त बतौर स्टार प्रचारक ये कह रहे थे कि मोदी की गारंटी है, तो इस गारंटी का मतलब क्या यह मान लिया जाए कि इससे पहले विपक्ष की राजनीति और तमाम क्षत्रपों के वादे खोखले थे और जनता को भरोसा हो गया और उसने जीत दिला दी? यह पहला सवाल है, क्योंकि यह पहला सवाल इसलिए क्योंकि इस दौर में तमाम छोटे-छोटे दल भी इन राज्यों में चुनाव लड़ने के लिए जरूर उतरे, लेकिन उन्हें एक परसेंट से भी कम वोट मिला। जरा सोचिए, बीएसपी जो चुनाव प्रचार के मैदान में नहीं थी, उसको तमाम क्षत्रपों से ज्यादा वोट मिलते हैं जो सीटों की मांग कर रहे थे या अपने उम्मीदवारों को खड़ा करके खुद को राष्ट्रीय पार्टी बनाने की दिशा में बढ़ना चाहते हैं। और कुछ क्षण के लिए आज के चुनाव के वक्त में bjp और congress को अलग कर दीजिए और फिर देखिए आम आदमी पार्टी, कहीं पर भी एक परसेंट वोट नहीं मिला। छत्तीसगढ़ में सबसे ज्यादा 0.92 परसेंट, मध्य प्रदेश में 0.46 परसेंट, राजस्थान में 0.37 परसेंट, समाजवादी पार्टी छत्तीसगढ़ में 0.04 परसेंट, मध्य प्रदेश में 0.43 परसेंट, राजस्थान में 0.01 परसेंट, सीपीआई और सीपीएम का भी यही हाल। जनता दल यूनाइटेड के उम्मीदवार मध्य प्रदेश में लेकिन 0.02 परसेंट। और बड़ी बात यह है कि इस दौर में ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम का जिक्र होना चाहिए, जिन्हें खुद हैदराबाद के इलाके में जो उनके उम्मीदवार थे, छह उम्मीदवार जीते हैं। 1.7 परसेंट उन्हें मिलता है तेलंगाना के भीतर, राजस्थान में 0.01 परसेंट, उसके बाद मध्य प्रदेश में 0.10 परसेंट। लेकिन दूसरी तरफ जरा इस राजनीति को एक क्षण के लिए पलटिए और समझिए, bjp अगर 45 परसेंट के साथ तीन राज्यों में खड़ी हुई है तो congress 40 परसेंट के साथ इन तीन राज्यों में खड़ी हुई है। पहला मैसेज, जो सबसे बड़ा मैसेज है, क्षत्रपों की दुनिया और उनकी राजनीतिक जमीन क्या इस दौर में खत्म होने का ऐलान अब हिंदी पट्टी में हो चला है? जो निकला तेलंगाना से, लेकिन इन इलाकों में क्षत्रपों की मौजूदगी खत्म हो गई। दूसरी बात, इस दौर में जब पूरी तरीके से राजनीति बायपोलर हो गई, आमने सामने की परिस्थिति है, तो जनता को एक नायक चाहिए, एक ऐसा नायक जिस चेहरे के आसरे वह अपने वोट को कहीं ना कहीं कीमती बता सके। राजनीतिक तौर पर छत्तीसगढ़ में तमाम मंत्रियों की हार, सिर्फ एक मंत्री चुनाव जीत पाया। यह मैसेज क्या है, खास तौर से तब जब भूपेश बघेल की पहुंच दिल्ली तक और प्रधानमंत्री मोदी उस राज्य को एटीएम कहने से कतराते नहीं। दूसरी तरफ राजस्थान के भीतर तमाम योजना, तमाम चेहरे, सब कुछ खारिज और एक तरफ प्रधानमंत्री मोदी का चेहरा आकर खड़ा होता है। यह मैसेज क्या है इस देश में राजनीति करने वालों का जो bjp से छिटक कर अपनी राजनीतिक दल को जिलाने के लिए या खुद की राजनीति को साधने के लिए और चुनावी जीत के साथ भरे पेट इस देश में जीने के लिए अपनी मौजूदगी का एहसास कराते हैं, उस राजनीति का मतलब क्या है? madhyapradesh के भीतर कमलनाथ की मौजूदगी और जिस रूप में चुनाव जीतने की व्यूहरचना करना और कोई मायने नहीं रखता है। अगर आप ध्यान देना शुरू करेंगे तो जो bjp का हिंदुत्व कार्ड था वो ज्यादा एग्रेसिव तरीके से madhyapradesh के भीतर congress ने अपना लिया। जो ऐलान दर ऐलान योजनाओं का था उसको कई कदम आगे बढ़कर राजस्थान में गहलोत ने अपना लिया। छत्तीसगढ़ के भीतर जो आदिवासियों के सवाल थे उन सवालों को लेकर चुनाव के वक्त bhupeshbaghel आगे जरूर बढ़े, लेकिन आदिवासियों ने ही उन्हें खारिज कर दिया। तो क्या यह माइनिंग सेक्टर के घोटाले का संकट था? माइनिंग सेक्टर में हो रहे आदिवासियों के आंदोलन का संकट था? और इन तीनों परिस्थितियों की लकीर अगर समझिएगा तो congress के भीतर क्षत्रपों ने अपने कार्यकर्ताओं पर भरोसा नहीं किया, बल्कि एजेंसीज पर चले जो हाथ में कंप्यूटर थामकर जीत किस रूप में मिलेगी उस दिशा में बढ़ना चाहते हैं, और उसी लिहाज से उन्होंने अपने धीरे-धीरे पग आगे बढ़ाए। और यहीं से सवाल शुरू होता है कि इस देश में 2024 को लेकर इस देश के तमाम मुद्दों के मद्देनजर जनता एक नायक खोज रही है। उस खोजते हुए नायक की आवाज अलग-अलग सुरों के साथ निकलनी शुरू हुई। congress की राजनीति भारत जोड़ो यात्रा के बाद या Rahul Gandhi जो गांधी नेहरू परिवार से निकलकर इस देश की गलियों में धूल फांकते हुए नजर आते हैं, तो लगता यह है कि वह पीपुल्स राजनीति की दिशा में बढ़ रहे हैं, यानी जन राजनीति और रियल पॉलिटिक्स जो होता है उस दिशा में वह चलेंगे। और रियल पॉलिटिक्स का ऐसा घालमेल होता है कि एक झटके में ओबीसी का मंत्र उनके माथे में समाता है और चीजें एक झटके में जो भारत जोड़ो यात्रा से सरोकार की राजनीति थी वो जातीय समीकरण को साधने की दिशा में न्याय शब्द के साथ निकलती है। असर चुनाव के भीतर जो वोट परसेंटेज है वो ओबीसी का वोट bjp के हक में तकरीबन राज्य दर राज्य 15 से 25% तक ज्यादा चला जाता है। कोई वोट नहीं देता है, वोट देता है तो bjp की तुलना में कम देता है।
आदिवासी का सवाल नारों की शक्ल में या परिभाषा गढ़ने के सवाल के साथ आदिवासी और वनवासी का सवाल, लेकिन आदिवासियों को लेकर जो नीतियां राज्यों के भीतर होनी चाहिए वह अगर गायब है तो सवाल यही था कि आदिवासी बहुल छत्तीसगढ़ के भीतर भी आदिवासियों ने वोट बघेल को क्यों नहीं दिया, और जब नहीं दिया और सामने विकल्प एक ही है तो उसी दिशा में गए। लेकिन एक सवाल यहां पर एक और भारत आदिवासी पार्टी को लेकर भी है, जिसने राजस्थान के भीतर अपना निर्माण किया और तीन सीट जीती, madhyapradesh के भीतर उसने एक सीट जीती है। यह ट्राइबल पार्टी से निकलकर भारतीय आदिवासी पार्टी बनी। फिर यहां पर एक दूसरा सवाल खड़ा होता है, जो जाति की राजनीति और समुदाय की राजनीति है और इस देश की गवर्नेंस है, उसके आसरे अगर चुनाव के मैदान में अपने उम्मीदवारों को लेकर आप उतरते हैं तो जरूरी नहीं कि जीत मिल जाए, क्योंकि एक बड़ा ध्येय इस देश के भीतर लगातार कुछ खोज रहा है और उस खोजने की प्रवृत्ति में कौन वो शख्स होगा जो दावे के साथ और ठोक कर कहे कि हम ही हैं तो आप हमारे साथ हैं। यानी जिस गारंटी शब्द को क्वाइन किया जिसने भी, उसने एक बात को क्वाइन कर लिया कि सत्ता में जो है अगर वो गारंटी ले रहा है और जो सत्ता में नहीं है सत्ता में आने के बाद की गारंटी ले रहा है, इन दोनों में अंतर है, जो अंतर बहुत साफ तौर पर इन तीन राज्यों में नजर आने लगा। सत्ता में आने के बाद क्या कुछ दिया जाएगा इसका ऐलान बाखूबी congress कर रही थी और बड़ी तादाद में उसने देने का ऐलान किया और बार-बार यह पूरा चुनाव चाहे अनचाहे 2024 की दिशा में जा ही रहा था। यहां से तीसरा सवाल उठता है, तो क्या 2024 का रिजल्ट आ चुका है और क्या यह माना जा सकता है अब 2019 में तो फिर भी कुछ उम्मीद और आस थी, लेकिन इस परिस्थिति ने एक झटके में बतला दिया कि दरअसल 2024 का परिणाम जो मथ रहे थे आप, जिस तेजी के साथ कर्नाटक जीत के बाद आप इंडिया बनाने की दिशा में बढ़ गए क्योंकि आपको 2024 नजर आने लगा था और 2024 के मद्देनजर आपस में ही लड़ते भिड़ते कुछ सीटों के बांटने और ना बांटने की परिस्थिति में भी इंडिया इस दौर में नजर आने लगा। तो क्या ये चुनाव 2024 के लिए लड़े जा रहे थे और जनता ये चुनाव खुद के लिए लड़ना चाहती थी? गहलोत की राजनीति हो या पायलट का विरोध हो, बघेल की राजनीति हो या टीएस सिंहदेव की अपनी बिसात हो, या फिर कमलनाथ का अपना पूरा का पूरा दोनों बाहें फैलाकर राजनीति करने का अंदाज हो, मात सबको मिली है। और जब इन परिस्थितियों से निकलिएगा तो एक झटके में आपको तेलंगाना दिखाई देगा और आप सोचिएगा एक ऐसा शख्स रेवंत रेड्डी एक ऐसा शख्स है जो एक झटके में निर्णय लेता है, वक्त गंवाता नहीं है। ये करना है तो करना है। एवीपी में थे, छोड़ना है तो छोड़ेंगे। टीआरएस में गए, छोड़ना है तो छोड़ेंगे। टीडीपी में गए, छोड़ना है तो छोड़ेंगे। और congress में आए तो जीतना है तो जीतेंगे, क्योंकि सामने वाले की उम्र पूरी हो चली है। अब उसकी उम्र पूरी और नई उम्र शुरू। लेकिन इन सब के बीच कुछ और परीक्षण इस दौर में होने हैं जिसको तीन चार शब्दों के जरिए आप समझ लीजिए। पहली बात, क्या इस देश के भीतर में कोई ऐसा पॉलिटिशियन इससे पहले हुआ जो सत्ता में रहते हुए, वह भी केंद्र की सत्ता में रहते हुए, राज्यों की राजनीति को साधने के लिए केंद्र की गारंटी दे, यानी पूरा फेडरल स्ट्रक्चर कोई मायने नहीं रखता है, गारंटी कोई दूसरा शख्स दे रहा है। क्या ऐसा पॉलिटिशियन हुआ? कोई ऐसा पॉलिटिशियन हुआ जो कि जानता है कि उसके अपने पॉलिटिकल पार्टी के छत्रप चुनाव जिता सकते हैं, लेकिन खुले तौर पर उसने ऐलान किया चेहरा यही रहेगा। वह भी सोच रहे थे 2024 का एक आत्म परीक्षण इन राज्यों के चुनाव में क्यों ना कर लिया जाए, और अगर किया जा रहा है तो इस आत्म परीक्षण के जरिए जीत हार तय कर देगी कि 2024 के चुनाव में 300 आएंगे, 350 आएंगे या 400 आएंगे। क्या इसका परीक्षण हो गया? क्या ऐसी पॉलिटिशियन को इससे पहले कभी मुलाकात हुई आपकी, जो इस देश के भीतर जितने मुद्दों को लेकर घिरा हुआ हो उन्हीं मुद्दों को अपना हथियार भी बनाए और इस देश के सामाजिक सांस्कृतिक परिस्थितियों में अपनी राजनीतिक विचारधारा को ऐसे गुथा हुआ महसूस कराए जिसमें जीत की गारंटी सामने वाले की राजनीतिक जमीन को खींचकर ठप्पा लगाने की हो? जीत हो तो ऐसी हो, और जीत ऐसी ही आज bjp की हुई है। जी नहीं, यह जीत नरेंद्र मोदी के करिश्माई नेतृत्व को है। यह नेतृत्व बिसात बिछाता है, उम्मीदवारों को तय करता है, चुनाव की तिकड़मों को समझता है और नए तरीके से ताना-बाना बुनने की स्थिति में लाकर खुद को खड़ा कर देता है। आज उन परिस्थितियों को पीछे छोड़ दीजिए कि वह प्रधानमंत्री है। इन स्थितियों को पीछे छोड़ दीजिए कि इस देश में संविधान और डेमोक्रेसी का सवाल खड़ा होता है। और आज यह समझिए कि अब मीडिया किस रूप में आपके सामने खड़ी होने वाली है। अब यह समझिए इस देश के भीतर में जो आप अदालतों के भीतर झांक रहे थे वहां से कैसे फैसले आएंगे, अब उसका अंदाज आपको हो चला होगा।
इस दौर में संस्थानों के भीतर के सवाल भी भूल जाइए। नौकरशाही को लेकर जो सवाल उठते थे आज के दिन भूल जाइए, जिक्र बाद में होगा। और इन्हीं परिस्थितियों में एक मोटी लकीर खींचिए और उस मोटी लकीर पर एक सियासी परत बिछाइए और उस पर रेड कारपेट डालकर देखना शुरू कीजिए जो जश्न bjp हेडक्वार्टर में हो रहा है और उस पर चलता हुआ एक अकेला शख्स आपको नजर आ रहा है। जीत हो तो ऐसी हो। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।